आज हम बनाने जा रहे हैं तीखी चटपटी फ्राई की हुई मिर्ची और इसके साथ ही करारा करारा besan ka paratha. बहुत ही बढ़िया कॉम्बिनेशन है ये, आपको बहुत पसंद आएगा। तो चलिए फिर फटाफट से हम इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मिर्ची तैयार करेंगे। तो यहाँ हमने मोटी वाली जो मिर्चियाँ हैं वो ले ली हैं, 20 से 22 मिर्चियाँ हैं। मोटी ना मिले अगर आपको जो छोटी रेगुलर मिर्ची होती है, जो तीखी वाली होती है, वो भी आप ले सकते हैं। इसका ऊपर का थोड़ा सा पार्ट हमने टॉप से हटा दिया है और बीच में ऐसे हम चीरा लगा देंगे। इसी तरीके से एक और मैं आपको बता देती हूँ, ये ऊपर का जो पार्ट है वो हल्का सा हम हटा देंगे और बीच में इस तरीके से चीरा लगा देंगे। इसी तरीके से हमने सारी मिर्चियाँ पहले से ही काट कर रखी हुई है। तो चलिए अब हम इन्हें फ्राई करते हैं। फ्राई करने के लिए तेल ले लेंगे कढ़ाई में तीन से चार चम्मच। अब इसमें डालेंगे एक चम्मच राई, एक चम्मच ज़ीरा, हींग डाल देंगे एक चौथाई चम्मच, एक चम्मच सौंफ। कुछ सेकंड्स के लिए इन्हें पका लेंगे। इस पूरे प्रोसेस में फ्लेम एकदम लो पर रहेगा, ध्यान रखिएगा। कुछ सेकंड्स बाद जो ये मिर्चियाँ हमने काट कर रखी हैं वो हम इसमें डाल देंगे। मिर्चियों के साथ ही मसाले भी डाल देंगे। सबसे पहले नमक डाला हमने, एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, दो चम्मच हम इसमें धनिया पाउडर के डाल देंगे, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और आमचूर पाउडर डेढ़ चम्मच। खटाई इसमें ज़्यादा डलती है इसलिए डेढ़ चम्मच आमचूर पाउडर डालेंगे। लो फ्लेम पर ही अच्छे से सबको हम मिक्स कर देंगे। अगर आपको छोटी वाली मिर्ची मिलती है तो फिर लाल मिर्ची आप हिसाब से डालें क्योंकि वो थोड़ी ज़्यादा तीखी होती है। मिक्स करने के बाद दो तीन चम्मच हम गर्म पानी की डालेंगे। ज़्यादा पानी नहीं डालना है, सिर्फ दो तीन चम्मच, ताकि जो मसाले हैं वो जले ना और मिर्चियाँ भी अच्छी थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाएं। मिक्स करेंगे और ढक कर लो फ्लेम पर ही दो से तीन मिनट अच्छे से हम इसे पकने देंगे। दो से तीन मिनट के बाद ये देखिए मिर्चियाँ जो हैं वो सॉफ्ट हो गई हैं। इन पर हल्के हल्के से फ्राई जब करते हैं तो मार्क्स आ जाते हैं, वो मार्क्स भी आपको दिखने लग जाएंगे और मसाला भी मिर्चियों के ऊपर अच्छे से कोट हो गया है। तो इसे आप फ्रिज में बढ़िया से एक हफ्ते तक स्टोर करके रख सकते हैं। मिर्ची हमारी तैयार है। चलिए पराठे के लिए आटा लगाते हैं। दो कप गेहूं का आटा लिया है, थोड़ा सा नमक उसमें डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब थोड़ा थोड़ा सा पानी डालेंगे और आटा हम लोग लगा लेंगे। जो पराठे के लिए आटा लगता है वो सेमी सॉफ्ट लगाया जाता है, यानी कि जो आटा है वो ना ही ज़्यादा सख्त होगा और ना ही ज़्यादा नरम। आटा लगकर तैयार है। आटे को ढक देंगे, 10 मिनट के लिए रेस्ट करने देंगे। और चलिए अब हम पराठे के लिए फिलिंग तैयार करते हैं, जिसके लिए पैन में दो चम्मच तेल लेंगे। तेल गरम होने पर एक चम्मच ज़ीरा डालेंगे, आधा चम्मच अजवाइन, एक चौथाई चम्मच हींग, दो कटी हुई हरी मिर्चें, आधा इंच अदरक हमने कूट कर लिया है। एकदम लो फ्लेम पर कुछ सेकंड्स के लिए हम इन्हें लगातार चलाते हुए पका लेंगे। फिलिंग बनाते टाइम पूरे प्रोसेस में जो फ्लेम है वो लो पर ही रहेगा। कुछ सेकंड्स बाद हम इसमें डाल देंगे कसूरी मेथी। लगभग एक चम्मच कसूरी मेथी लिया है, इसे भी हम अच्छे तरीके से एक बार मिक्स कर देंगे। अब इसमें हम डालेंगे तीन चम्मच बेसन और लगातार बेसन को चलाते हुए हमें अच्छे से भूनना है। ध्यान रखिएगा, बेसन कच्चा नहीं रहना चाहिए। तीन से चार मिनट का टाइम लगेगा, बेसन का कलर चेंज हो जाएगा और एक बहुत ही बढ़िया सी खुशबू भी आने लग जाएगी। तो इस टाइम पर हम समझ जाएँगे कि जो बेसन है वो बढ़िया से सिक चुका है। अब इसमें एक कटा हुआ हम प्याज डाल देंगे, नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार, एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, दो चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी और एक चम्मच गरम मसाला डालकर लगातार चलाते हुए लो फ्लेम पर ही दो से तीन मिनट तक हम इसे पकाएँगे। प्याज को बहुत ज़्यादा पकाने की या ब्राउन करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए इतना ही पकाना है। अब इसमें डाल देंगे एक चम्मच आमचूर पाउडर। खटाई इसमें भी काफ़ी अच्छी लगती है, तो इसे भी हम अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे और मिक्स करते ही हमारी फिलिंग जो है वो बनकर तैयार हो जाएगी। आटा भी बढ़िया सेट हो गया है। आटे की लोई हमने तैयार कर ली है, उसे सूखे आटे में ऐसे लपेट देंगे और अब हम इसे अच्छे से बेल लेंगे। हमने इसे थोड़ा सा ही बेला है, पूड़ी से थोड़ा ज़्यादा रखा है। अब इसमें बीच में हम घी या तेल जो भी आप लगाना चाहें वो लगाइए। इससे paratha अंदर तक अच्छे से सिक कर तैयार होता है। जो फिलिंग हमने बनाई थी वो दो से तीन चम्मच आप इसमें अच्छे से भर सकते हैं और इस तरीके से इसे हम पैक कर देंगे। इस पराठे में पराठे के फटने का डर बिल्कुल नहीं रहता है क्योंकि प्याज का जो मॉइस्चर है हम उसे पका कर निकाल चुके हैं। अच्छे से हम इसे इस तरीके से पैक करेंगे, एक्स्ट्रा पोर्शन हटा देंगे और ऐसे प्रेस करते रहेंगे ताकि जो मसाला हमने डाला है वो पूरे पराठे में अच्छे से फैल जाए। ऊपर से सूखा आटा लगाएंगे, दूसरी तरफ भी सूखा आटा लगाएंगे और हल्के हल्के हाथों से हम इसे बेल लेंगे। paratha कितना मोटा रखना है, कितना पतला रखना है, कितना बड़ा या छोटा रखना है, ये आपके ऊपर है। तो paratha हमने बेल लिया है, तवा गरम है, तो चलिए इसे सेक लेते हैं। फ्लेम को मीडियम पर रखेंगे और मीडियम फ्लेम पर हम पराठे को सेकेंगे। थोड़ी देर बाद इसे पलट देंगे। ऊपर से तेल या घी जो भी आप लगाना चाहें वो आप इस पर लगाइए। दोबारा हम इसे पलट देंगे।
दूसरी तरफ भी घी, तेल जो भी आप लगाना चाहें अच्छे से इसे स्प्रेड करके लगाएं। हर तरफ से इसे अच्छे से प्रेस करें, स्पेशली साइड से अच्छे से प्रेस करें ताकि जो paratha है वो कच्चा ना रहे। और आप देख सकते हैं कितना बढ़िया फूला फूला paratha जो है वो बनकर तैयार हुआ है। फूला फूला होने के साथ ये बहुत ही स्वादिष्ट भी होता है, तो आप इसे ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। तो गर्मा गर्म besan ka paratha साथ ही फ्राई की हुई हरी मिर्ची, बहुत ही बढ़िया कॉम्बिनेशन है ये, बहुत स्वादिष्ट लगता है। और फ्राई की हुई मिर्ची आप लंबे समय तक रख भी सकते हैं, तो इसे आप दाल चावल या किसी भी पराठे के साथ एंजॉय कर सकते हैं। कैसी लगी है रेसिपी कमेंट करके।